Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas three one tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं, यूट्यूब पर नए नए चैनल आपने स्टार्ट किया है, तो फ्रेंड्स आपको एक चीज़ के बारे में पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ये सोचते हैं कि आपकी वीडियो को वायरल होने में आपकी वीडियो की क्वालिटी का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होता है, अगर आपकी वीडियो की क्वालिटी अच्छी होगी तभी आपकी वीडियो वायरल होगी, तो फ्रेंड्स ऐसा नहीं है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपकी वीडियो की क्वालिटी चाहे अच्छी ना भी हो, लेकिन अगर आपकी वॉइस अच्छी होगी तभी आपकी जो वीडियो है वो वायरल होती है। आपकी वीडियो की जो वॉइस है, जो ऑडियो है उसके अंदर अगर वो अच्छी नहीं है और आपकी क्वालिटी अच्छी है तो आपकी वीडियो वायरल नहीं होगी, क्योंकि ऑडियंस जब आपकी ऑडियो को सुनती है, आपकी वॉइस को सुनते हैं, तो उसके साथ ऑडियंस की एंगेजमेंट ज़्यादा बढ़ती है और यूट्यूब भी ऐसी वीडियो को बूस्ट करता है और ज़्यादा से ज़्यादा लोग आपकी वीडियो को वॉच भी करते हैं और आपकी जो वीडियो है वायरल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि आप एक अच्छी ऑडियो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। उसके लिए तो आपको एक अच्छा Mic चाहिए, लेकिन जब आप नए नए यूट्यूब चैनल शुरू करते हैं तो आपके पास इतना बजट नहीं होता कि आप कोई Mic ले सकें। तो फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप बिना Mic के ही अपने मोबाइल फ़ोन का यूज़ करके ही अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए एक प्रोफेशनल ऑडियो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर और आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे कोई भी किसी भी तरह का कोई Mic यूज़ नहीं किया है। मैं अपने सिर्फ फ़ोन को अलग उसके फ़ोन का जो इंटरनल जो इसकी स्पीकर होता है उसी से मैं ये वॉइस रिकॉर्ड कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल में आपको सबसे पहले क्या करना है वो आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर के अंदर जाना है और एक छोटी सी एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल करना पड़ेगा आपको। वो मैं बताऊंगा आपको उसका यूज़ कैसे करना है। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा ऊपर एम पी थ्री रिकॉर्डर, ठीक है। इस एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे ऊपर ही आ जाएगी आपके सामने सबसे ऊपर, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। इस एप्लीकेशन को आपको अपने फ़ोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है और उसके बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है, ठीक है। मैंने इसे इंस्टॉल किया हुआ है तो यहाँ पे हम ओपन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ओके कर देंगे। उसके बाद ये परमिशंस मांग रहा है, अलो कर देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे रिकॉर्ड करना है जो भी आप अपनी वीडियो में बोल रहे हैं, जो आप ऑडियो, जो आपकी वीडियो है जिस टॉपिक से रिलेटेड, उस टॉपिक को आपको अपनी वॉइस को यहाँ से रिकॉर्ड करना है। कैसे रिकॉर्ड करना है, ये सेंटर वाला जो आपको नीचे ऑप्शन दिखाई दे रहा है स्पीकर का, आप इस पर क्लिक करके रिकॉर्ड करेंगे। जैसे मैं छोटी सी चीज़ यहाँ पे रिकॉर्ड करूँगा, तो इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एलो करेंगे तो आपकी रिकॉर्डिंग शुरू हो जाएगी। तो मैं यहाँ रिकॉर्ड करता हूँ। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप बिना माइक के अपने मोबाइल फ़ोन से अपने YouTube videos के लिए आप एक अच्छी प्रोफेशनल ऑडियो कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं। हम इस रिकॉर्डिंग के बाद एक छोटे से प्रोसेस से गुजरेंगे और उसके बाद आपकी वॉइस एकदम प्रोफेशनली बन जाएगी, वो मैं आपको खुद दिखाऊंगा। ये हमने इक्कीस सेकंड की रिकॉर्ड करी, ठीक है। ये पोस्ट कह रहा है, हम यहाँ पे साइड वाला जो स्पीकर के साइड वाला थर्ड ऑप्शन है नीचे ही, हम इस पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारी रिकॉर्ड हो गई है। हम इसे चाहें तो रीनेम कर सकते हैं। यहाँ से हम इस रिकॉर्डिंग का कोई नाम दे देते हैं, जैसे मैं यहाँ पे इस रिकॉर्डिंग का नाम रख देता हूँ, ऑडियो रख दिया मैंने, ठीक है। ओके कर दूँगा तो ये ऑडियो नाम से सेव हो गई मेरे मोबाइल फ़ोन के अंदर। अब मैं आपको अपनी कंप्यूटर की स्क्रीन पे लेके जाता हूँ, उसकी स्क्रीन बड़ी है, वहाँ पे आपको अच्छे से समझ में आएगा कि आपको कैसे इस वॉइस को थोड़ा सा प्रोसेस करना है और उसके बाद आपकी एक प्रोफेशनल वॉइस तैयार हो जाएगी।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने गूगल ओपन किया हुआ है और मैं एक चीज़ यहाँ पे आपको बताऊंगा, वो आपको यहाँ पे डालना है। जैसे मैं यहाँ पे लिख देता हूँ podcast dot Adobe dot com slash enhance, ये आपको सर्च करना है, ठीक है। सबसे ऊपर ही आ जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और इस वेबसाइट को ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको इसमें साइन इन कर लेना है, आप जीमेल से साइन इन कर सकते हैं इजली। उसके बाद आप यहाँ देख सकते हैं drag and drop audio file, जो हमने ऑडियो रिकॉर्ड किया था उसे आपको यहाँ पे अपलोड करना है। अपलोड पे क्लिक करेंगे और वो डेस्कटॉप पे है, यहाँ पे ऑडियो के नाम से मैंने सेव किया था, आपको ध्यान भी होगा। तो यहाँ पे ओपन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये कुछ थोड़ा सा प्रोसेस लेता है, तो हम थोड़ा सा वेट कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारी ऑडियो है वो कन्वर्ट हो चुकी है। ये बिफोर आफ्टर भी आता है इसमें, ठीक है। यहाँ से आप प्रीव्यू करके मैं आपको सुना भी सकता हूँ उस वॉइस को, आप यहाँ से सुन भी सकते हैं। जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा, या मैं एक तरीका और बताता हूँ, यहाँ पे मैं पहले से बिफोर कर लूंगा कि ये पहले कैसी थी वॉइस, यहाँ पे आप सुनिए।
तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप बिना माइक के अपने मोबाइल फ़ोन से अपने YouTube videos के लिए आप एक अच्छी
आपने सुना पहले कैसे थी और अब यहाँ पे मैं इनहेंस करने के बाद सुनाता हूँ।
प्रोफेशनल ऑडियो कैसे रिकॉर्ड।
तो आपने खुद देखा इसमें क्या डिफरेंस था। अब आप समझ गए होंगे कि हमारे इस तरीके से हमारी जो ऑडियो है वो एक प्रोफेशनल बन जाएगी और हम प्रोफेशनली अपनी ऑडियो को अपनी वीडियो के अंदर लगा पाएंगे। और यहाँ से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे डाउनलोड पे क्लिक करेंगे ये आपके सिस्टम के अंदर डाउनलोड हो जाएगी और आप इसे अपनी वीडियो के अंदर यूज कर पाएंगे। इस तरीके से आप अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए बिना माइक के ही एक प्रोफेशनल ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अब आप अच्छे से सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से ही एक प्रोफेशनल ऑडियो अपनी यूट्यूब वीडियोस के लिए रिकॉर्ड कर सकते हैं और उन्हें अपनी वीडियो के अंदर यूज़ कर सकते हैं। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.